हेलो दोस्तों, myself Shriniwas Marathe, motivational speaker, mind shift trainer और आपका अपना दोस्त। दोस्तों, क्या आपके बच्चों के फ्यूचर को लेकर आप चिंतित हैं? उसे किस माध्यम में पढ़ाना चाहिए, English medium में पढ़ाना चाहिए या मातृभाषा में पढ़ाना चाहिए, इसको लेकर आप थोड़ा कंफ्यूज है। दोस्तों, आज का ये वीडियो पूरी तरह से इसी के ऊपर आधारित है। अगर इस वीडियो को पूरी तरह से आप सुनते हो, सारे फैक्ट्स, सारे साइंटिफिक फैक्ट्स, रिसर्च ये हम देखेंगे इस वीडियो में, तो आप पूरी तरह से क्लियर हो जाओगे कि आपके बच्चों को आपको कौन से माध्यम में पढ़ाना चाहिए। English medium माध्यम बच्चों के विकास के लिए सही नहीं होता है। ये क्यों नहीं होता है, उसके फैक्ट हम इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों, मातृभाषा में अगर आप पढ़ाते हो आपके बच्चों को, तो वह आपके बच्चों के विकास के लिए बहुत सही माध्यम होता है। ये सारी बातें मैं किस आधार पर बताऊंगा इस वीडियो में, वो पहले मैं आपको बता दूं। सबसे पहला मेरा जो सोर्स है दोस्तों, और वो एक किताब लिखी है, The English medium myth.
संक्रांत सानू जी ने Sankrant Sanu ji
Neuro scientist है और हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के वो फेलो है। उन्होंने इस किताब में बताया है कि बच्चों को अगर हम मातृभाषा में नहीं पढ़ाते हैं और अगर English medium में पढ़ाते हैं तो बच्चों का मानसिक और आर्थिक विकास कैसे रुक जाता है, और इतना ही नहीं, देश का विकास भी कैसे रुक जाता है। इसके सारे प्रमाण, रिसर्च और फैक्ट उन्होंने इस किताब में बताए हैं, वो आगे हम इस वीडियो में देखेंगे। और इस किताब में वो शुरू में ही बताते हैं कि I am a product of the English medium class system in India where English written and spoken is privilege above other languages despite being the mother tongue of only 0.02% of Indians. वो कहते हैं कि India में मैं खुद English medium में पढ़ा हुआ हूँ, जहाँ पे English बोलना और लिखना एक, अ, प्रिविलेज की बात समझी जाती है, और दो ऐसे देखा जाए तो सिर्फ दो zero point zero two percent लोगों के ही mother tongue English है India में। वो लोग अपने बच्चों को English medium में पढ़ाते हैं तो ठीक है, लेकिन बाकी के उनके पीछे भाग रहे हैं। और आगे वो लिखते हैं, I scored in the 99 percentile in English in standardized test like the GRE. ये जो GRE का एग्ज़ाम होता है दोस्तों, वो 180 कंट्रीज़ में कंडक्ट किया जाता है, और अगर आपको मास्टर या PhD प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना है यूएस में तो GRE का स्कोर मैंडेटरी होता है। तो जी जो न्यूरो साइंटिस्ट है, इस किताब के ऑथर है, वो इसलिए बच्चों को मातृभाषा में पढ़ाने के लिए इंसिस्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो English medium में नहीं पढ़े हैं।
संक्रांत सानू
वो खुद English medium में पढ़े हैं और उन्होंने English medium की सच्चाई बहुत अच्छे से समझ ली है। यह है मेरा पहला सोर्स। और इस किताब में वो ये भी बताते हैं कि मैं English, ये जो किताब है ये English के खिलाफ नहीं है। English लैंग्वेज सीखना बहुत अच्छी बात है एज अ सेकंड और थर्ड लैंग्वेज, बहुत बढ़िया बात है जो बहुत सारे देश कर रहे हैं। लेकिन सबसे डिफ़िकल्टी तब आराइज होती है, तब डिफ़िकल्टी पर शुरू हो जाती है जब हम English को एज अ प्राइमरी लैंग्वेज चुनते हैं।
ये मेरा पहला सोर्स है दोस्तों, ये किताब। इस किताब की कुछ बातें मैं आपको बताऊंगा, अमेजिंग बातें बताऊंगा इस वीडियो में। मेरा दूसरा सोर्स है आदरणीय सोनम वांगचुक जी की फिलॉसफी। मिस्टर सोनम वांगचुक जी वही है जिनसे प्रेरित होकर थ्री इडियट्स मूवी बनाई गई थी और मूवी में जिनका नाम रैंचो था। सोनम वांगचुक जी क्यों कहते हैं कि बच्चों के लिए मातृभाषा ही सबसे बेहतर माध्यम है पढ़ाने का, वो हम देखेंगे, क्योंकि सोनम वांगचुक जी पिछले 30 सालों से शिक्षा के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, तो उनकी जो फिलॉसफी है वो बहुत ही जांची परखी हुई फिलॉसफी रहेगी। और इस वीडियो का मेरा तीसरा सोर्स है दोस्तों स्पिरिचुअल गुरु दलाई लामा जी की सिस्टर आदरणीय आम्मा जेत्सुन पेमा जी। क्यों उन्होंने तिब्बती शरणार्थियों की English medium school को बदलकर तिब्बती मीडियम करवाया और उससे उन्हें क्या अमेजिंग रिजल्ट मिला, ये हम देखेंगे। और मेरा चौथा सोर्स है दोस्तों मेरी यूट्यूब पर डाली गई खुद की वीडियो, बच्चों को English medium में पढ़ाई या मातृभाषा में, जिसे बहुत सारे लोगों ने पसंद किया। उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहीं से भी उसे देख सकते हो। तो इस वीडियो में जो 150 से ज़्यादा कमेंट्स आए हैं, बहुत सारे लोगों ने अप्रिशिएट किया है, बहुत सारे लोगों ने कहा कि हमारी कन्फ्यूजन पूरी तरह से दूर हो गई, और कुछ लोगों ने सवाल भी पूछे हैं मुझे, तो इसलिए वो सारे कमेंट्स, वो सारे लोगों के सवाल, ऑब्जेक्शंस और जो अप्रिशिएट किया लोगों ने, वो सारे कमेंट्स का अभ्यास करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और बहुत ही डिटेल में बना रहा हूँ। थोड़ा लंबा हो जाएगा लेकिन ये आपके लिए और आपके बच्चों के भविष्य के लिए बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम देखेंगे दोस्तों कि पेरेंट्स अपने बच्चों को English medium में पढ़ाने के लिए इतने बेताब क्यों है, क्यों चाहते हैं पेरेंट्स कि उनका बच्चा जो है वो English medium में ही पढ़े। ज़्यादातर पेरेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ एज एन एवरेज। तो सबसे पहला रीजन ऊपर कर आता है दोस्तों सामने, और वो है English in India is linked to higher income. क्योंकि India में अगर आप देखते हो दोस्तों, किसी भी क्षेत्र में अगर आपको हायर पोस्ट के लिए जॉब करनी है, वो हायर पोस्ट अगर आपको चाहिए तो आपको English आना मस्ट है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या फिर चाहे वो हाई कोर्ट हो या फिर सेना में भी किसी हाई लेवल की अगर पोस्ट चाहिए आपको तो आपको English आना मस्ट है। और इसलिए कहीं ना कहीं पेरेंट्स के मन में ये आता है कि अगर मेरा बेटा English medium में पढ़ेगा तो वो हमेशा उसकी इनकम बहुत ज़्यादा होगी। अ, मेरा जो पिछला वीडियो था उसमें भी एक लड़की ने कमेंट्स की थी कि सर 10वीं तक तो ठीक है, लेकिन जब 10वीं के बाद हमें हायर एजुकेशन के लिए आगे जाना होता है तो साइंस सीखना है या इंजीनियरिंग सीखना है तो English बहुत मस्ट होती है, और अगर हम मातृभाषा में सीखते हैं तो वहाँ पे हमें डिफ़िकल्टी आती है। ऊपर की जो दोनों बातें हैं दोस्तों उसका एक सोल्यूशन है। अगर आप आपके बच्चों को मातृभाषा में ही डालते हो लेकिन उसे एक सब्जेक्ट होता है English का, दस साल होते हैं आपके पास, उसकी English को आपको पक्का करना होगा। अगर आप English medium में डालते हो तो क्या करते हो, पेरेंट्स को अगर English नहीं आती है तो वो अपने बच्चों के पढ़ाई में कुछ मदद नहीं कर पाते हैं घर पर। और इसलिए मैंने देखा है अक्सर पेरेंट्स अपने बच्चे को ट्यूशन क्लासेस लगाते हैं, सारे सब्जेक्ट की फर्स्ट स्टैंडर्ड से ट्यूशन क्लासेस लगाते हैं। अगर वो English medium में उसे डालते हो तो वहाँ पे भी पैसा खर्च करते हैं। उससे अच्छा ये है कि अगर आप मातृभाषा में उसे पढ़ाते हो तो घर पे उसकी पढ़ाई अच्छे से आप ले सकते हो, ध्यान दे सकते हो उसकी पढ़ाई की तरफ। सारे सब्जेक्ट उसे सिखाना नहीं है, पढ़ाई कैसे लेते हैं बच्चों की, ये एक बार यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो है, ये टेक्निक आप सीख लो, आपको ज़्यादा समय इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है आपके बच्चों के लिए। एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ आप करते हो तो कोई भी ट्यूशन क्लासेस लगाने की ज़रूरत नहीं होती आपके बच्चों के लिए, अगर आप उसे मातृभाषा में सिखाते हो। हाँ, रही बात English की, आप English स्पोकन का, स्पोकन English का एक क्लासेस आप उसे लगा सकते हो। दस साल होते हैं आपके पास, हर रोज अगर आधा घंटा या एक घंटा वो English के लिए देता है ना, तो उसकी English बहुत अच्छी हो जाती है, रिटर्न और स्पोकन स्किल जो है उसकी बहुत अच्छी हो जाती है। अगर वो English में बोलना या और लिखना अच्छी तरह से सीख लेता है तो आगे हायर एजुकेशन के लिए और आगे हायर पोस्ट के लिए उसे कोई भी दिक्कत नहीं आती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर हम सफलता की ही बात करते हैं, अगर अपने बच्चों को सफल होने के लिए अगर हम English medium में भेज रहे हैं, उसका इनकम ज़्यादा होने के लिए अगर हम English medium में भेज रहे हैं, तो एक काम करो ना दोस्तों, फर्स्ट स्टैंडर्ड से सेकंड स्टैंडर्ड से ही जिस क्षेत्र में उसे इंटरेस्ट है, जो उसकी हॉबी अच्छी, उसका क्लास लगा दो उसे और उसे उस क्षेत्र में आगे बढ़ने दो। क्योंकि देखिए, सचिन तेंदुलकर जैसी सफलता अगर आपको हासिल करनी है, सानिया नेहवाल जैसी, सानिया मिर्जा जैसी सफलता आपको हासिल करनी है, उस्ताद जाकिर हुसैन जी जैसे अगर आपको सफलता हासिल करनी है, तो कौन से English माध्यम की जरूरत होती है, कौन से English medium की जरूरत होती है। इस क्षेत्र में अगर हम ध्यान देते हैं तो वो सारा पैसा हम उसके हॉबी को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए खर्च कर सकते हैं। वो बहुत खुश रहेगा लाइफ में और बहुत आगे बढ़ेगा लाइफ में, पैसा तो अपने आप वो कमाएगा। ये पहला रीज़न होता है दोस्तों जो पेरेंट्स English medium में बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं। दूसरा रीज़न हम देखेंगे कि क्यों पेरेंट्स English medium में बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, और वो है English medium school का infrastructure, computer labs, teaching facility बहुत अच्छी होती है। लेकिन एक बात बता दूं आपको दोस्तों, जिन English medium school की फीस बहुत हाई होती है, सिर्फ और सिर्फ उनके लिए ही, उन्हीं के स्कूल में ये फैसिलिटीज़ आपको मिल जाती है, अच्छे टीचर मिल जाते हैं जो फ्लुएंटली English बोलते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छे होते हैं। लेकिन एक आम व्यक्ति को इतनी ज़्यादा फीस पेड करना पॉसिबल नहीं होता है, और इसलिए बस मेरे बच्चे को English medium में डालना है, फिर वो चाहे कौन सी भी क्यों ना हो। अब उसका इनकम उतना नहीं है कि वो ऐसे हाई लेवल की English medium school में अपने बच्चे को डाले, ज़्यादा फीस पेड करे, इसलिए कम फीस वाली English medium school में वो डालता है। और वहाँ पे ना तो ठीक से टीचर को English फ्लुएंटली बोलती आती है, ना तो वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक होता है।
ये जो किताब है the English medium myth, इसके जो ऑथर अपना अनुभव लिखते हैं वो कहते हैं कि एक लड़की का मैं इंटरव्यू ले रहा था मेरी कंपनी में एडमिन के पोस्ट के लिए, जो ये क्लेम कर रही थी कि 10 साल वो प्राइवेट English medium school में सीखी है। कहाँ पे? ऊना में, जो कानपुर से ज़्यादा दूर नहीं है, बिल्कुल नज़दीकी ही है। लेकिन उस लड़की को एक भी सेंटेंस ठीक से ग्रामेटिकली या ठीक से लिखते नहीं आ रहा था और मैं हैरान हो गया, ये तो English medium में पढ़ी है तो ऐसा क्यों हो रहा है। तो जब मैंने उससे पूछा तो उसने कहा कि सर हमारे गांव में, छोटे-छोटे गांव में English medium सिर्फ नाम की ही English medium है, वहाँ पे ना तो टीचर को ठीक से English बोलते आती है, ना ही स्टूडेंट को ठीक से English बोलते आती है। और फिर वो जो स्टूडेंट है ना तो English ठीक से सीख पाता है, ना ही हिंदी ठीक से सीख पाता है। ये समस्या है काफ़ी English medium school की। सभी English medium school ऐसी होती है ये मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन अक्सर आप देखोगे तो यही होता है। फिर वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रट्टा मार पढ़ाई सिखाई जाती है और कुछ नहीं, अंडरस्टैंडिंग लेवल पे कुछ भी सिखाया नहीं जाता है, जो कि बच्चे के विकास के लिए बहुत हानिकारक है। और अगर mother tongue जो होती है ना दोस्तों, mother tongue, उसमें अगर बच्चा सीखता है तो उसका मानसिक विकास बहुत जल्दी से होता है। उस पॉइंट पर हम आगे आने वाले हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, अगर आप मातृभाषा में ही पढ़ाते हो तो फिर भी अच्छी क्वालिटी की मातृभाषा की स्कूल ढूंढना, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल जो है, मेरे पिछली वीडियो में भी मैंने बताया था, गवर्नमेंट स्कूल भी आज, आजकल कुछ अच्छी नहीं है, जितनी ख़राब हो सकती थी उतनी ख़राब है। लेकिन कुछ गवर्नमेंट स्कूल या कुछ मातृभाषा की स्कूल बहुत अच्छी है, आपको उसके ऊपर थोड़ा सर्वे करना है। और मेरी बच्ची को जब मुझे मराठी मीडियम में डालना था तो मैंने उसके लिए मेरा घर चेंज करवाया। जहाँ पे जिस इलाके में अच्छा मराठी मीडियम सिखाया जाता है, अच्छा मराठी में सिखाया जाता है, वहाँ पे मैंने मेरा घर लिया। क्यों? क्योंकि ये बच्चे का फ्यूचर का सवाल है। तो अच्छी क्वालिटी की स्कूल आप ढूंढिए, कंप्यूटर सिखाना है ये, ये तो आप उसे बाहर से भी बहुत अच्छे से सिखा सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, पेरेंट्स English medium school में क्यों सिखाना चाहते हैं अपने बच्चों को, और वो है सोशल प्रेशर। अगर हमारे अड़ोस पड़ोस के, हमारे रिलेटिव सारे लोग अपने बच्चों को English medium में ही डालते हैं, डाल रहे हैं, तो फिर हम क्यों पीछे रहे, हमें भी अपने बच्चों को English medium में ही डालना चाहिए। ये सोशल प्रेशर की वजह से बहुत सारे पेरेंट्स जो है हिम्मत नहीं कर पाते हैं अलग डिसीजन लेने की, और वो भी अपने बच्चों को English medium में डालते हैं। लेकिन इससे क्या होता है पता है दोस्तों, वो बच्चों के, अ, मानसिक विकास के ऊपर, उसके मस्तिष्क के ऊपर, उसके माइंड के ऊपर क्या गुजरती है। सोनम वांगचुक जी का मैं एक लेक्चर देख रहा था, उसमें वो बताते हैं कि घर पे हमारे लद्दाख में घर पे मम्मी बच्चे को सिखाती है, सेब दिखाती है, एप्पल दिखाती है और कहते हैं ये कुशु है, यानी कि, अ, एप्पल को लद्दाखी लैंग्वेज में कुशु कहते हैं। तो छोटे बच्चे को उसकी माँ सिखा रही है कि ये कुशु है, तो वो बच्चा सीख जाता है। उसके बाद जब वो स्कूल में जाता है तो उसे वो एप्पल का चित्र दिखाते हैं और टीचर बोलते हैं ये एप्पल है, ये सेब है। तो बच्चा पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि उसकी मम्मी ने उसे कुछ और सिखाया है, स्कूल में उसे कुछ और सिखाया जा रहा है। उस वक्त उसके पास उतनी तर्क बुद्धि नहीं होती है और इसलिए जब सामने से जो आ रहा है वो जब सुनते जाता है, खुद का दिमाग लगाना वो बंद कर देता है।
उसी वीडियो के नीचे एक कमेंट्स थी, एक व्यक्ति ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है, मुस्तफ़ा खान जी है उनका नाम, और उन्होंने कहा कि जब मैं यूकेजी में था तो हमारी टीचर ने मुझे इंसेक्ट का चित्र दिखाया और पूछा ये क्या है, तो मैंने कहा ये कीड़ा है, कीड़ा। तो मैम ने उन्हें एक रख दी। अब वो अ, व्यक्ति बताते हैं कि मेरी मम्मी ने मुझे सिखाया था कि ये कीड़ा है, इसलिए मैंने कीड़ा बोल दिया। अगर बच्चे के साथ ऐसे होता है तो क्या बच्चा बाद में टीचर के सामने बोली की, बोलने की हिम्मत करेगा, सवाल पूछने की हिम्मत करेगा? और जब बाकी स्टूडेंट्स भी ये देख लेते हैं तो क्या वो हिम्मत करेंगे टीचर को सवाल पूछने की? मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे टीचर ऐसे ही होते हैं, लेकिन अक्सर उनको इंसिस्ट किया जाता है कि आप सवाल पूछोगे तो English में ही पूछोगे, तो English तो उनको पूरी तरह से नहीं आ रही है, तो वहाँ पे वो पूरी तरह से सवाल पूछना भी बंद कर देते हैं। बाकी टीचर बहुत अच्छे होते हैं, वो सवाल पूछने के लिए इनकरेज करते हैं बच्चों को, लेकिन जब English की बात आती है, जब दूसरी लैंग्वेज की बात आती है, तो बच्चे बहुत ही उस लैंग्वेज में सवाल पूछने के लिए हिचकिचाते हैं, क्योंकि उनकी अंडरस्टैंडिंग कुछ अलग ही लेवल पे है। वो बचपन से क्या सीखे हैं, जब वो छोटे थे उनके मम्मी ने उनको कुछ और ही सिखाया होता है। और आपको बता दूं, वो जब छोटे हैं, जब उनका जन्म हुआ है तब से ही वो सीखना शुरू नहीं करते हैं, जब वो गर्भ में थे तब से वो सीखते हैं। Mother tongue का सिंपल मतलब होता है मम्मी जिस लैंग्वेज में बात करती है वो लैंग्वेज उस बच्चे के लिए mother tongue है, उसमें उसे सिखाना चाहिए। उससे वही माध्यम अगर आप बच्चों का रखते हैं तो उनकी ग्रास्पिंग पावर बहुत जल्दी से बढ़ जाती है, उनको एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। नेक्स्ट, तिब्बती शरणार्थी जब India में आए थे 1960 के दरमियान, जब 10-12 साल में वो अच्छे से स्थिर हो गए यहाँ पे, तो अपने बच्चों के लिए उन्होंने स्कूल खोला और English medium school था शुरू में। लेकिन जब इन बच्चों की बागडोर स्पिरिचुअल गुरु जो दलाई लामा जी है, उनकी सिस्टर जो है आदरणीय अम्मा जेत्सुन पेमा, जब उन्होंने इन बच्चों की देखभाल करनी शुरू की तो 1980 के दशक में उन्होंने वो जो English medium school थे तिब्बती शरणार्थियों के जो बच्चे उनके लिए, उन्होंने उसे बदलकर तिब्बती मीडियम करवाया जो उनकी मातृभाषा है। तो काफ़ी टीचर और पेरेंट्स का उन्हें सामना करना पड़ा कि नहीं ये English medium ही होना चाहिए हमारे बच्चों के लिए, क्योंकि आगे चल के वो तरक्की फिर कैसे करेंगे। लेकिन वो अपने निर्णय पे ठाम रहे। और जब सोनम वांगचुक जी ने उनसे बात की तो वो कहती है कि ये निर्णय बहुत ही सही साबित हुआ, क्योंकि बच्चे अब सवाल पूछकर सीखते हैं। हम फिफ्थ के बाद उन्हें English भी सिखाते हैं, लेकिन जब हमने तिब्बती मीडियम में कन्वर्ट किया स्कूल, बदला English माध्यम उनका बदला और तिब्बती मीडियम करवाया, तो बच्चों की सीखने की क्षमता कई गुना बढ़ गई। उनकी प्रोग्रेस देखकर पेरेंट्स और टीचर भी हैरान रह गए। और सोनम वांगचुक जी 29 मई 2013 का जो टाइम्स ऑफ India है उसकी एक न्यूज़ का हवाला देते हैं, जिसमें ये न्यूज़ आई थी कि जो तिब्बती शरणार्थियों की जो स्कूल है वो उनके बच्चे उन्होंने ट्वेल्थ में सबसे ज़्यादा मार्क्स हासिल किए बाकी इंडियन स्कूल के बच्चों से। सबसे बेहतर परफॉर्मेंस उन्होंने किया क्योंकि बचपन से ही वो तिब्बती मीडियम में पढ़े थे। सोनम वांगचुक जी कहते हैं कि अगर आप मदर टंग सीख जाते हो, एक भाषा पे आपकी अगर अच्छी पकड़ आ जाती है तो बाद में दूसरी भाषा को पकड़ पाना आपके लिए बहुत आसान हो जाता है। बाद में आप अंग्रेजी सीख सकते हो, बहुत आसानी से सीख सकते हो, लेकिन आपके बच्चों को पहले एक लैंग्वेज तो बहुत अच्छी तरह से सीख लेने दीजिएगा, उनको बहुत बेहतर तरीके से उनको सीख लेने दीजिएगा। नेक्स्ट और एक कारण है दोस्तों जो पेरेंट्स बच्चों को इंग्लिश मीडियम में डालते हैं, और वो ये है, बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि अगर हम इंग्लिश मीडियम में बच्चों को सिखाएंगे तो देश का विकास होगा, देश का आर्थिक विकास होगा, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। तो द English medium myth जो ये जो किताब है इसमें लेखक वो पूरा डाटा हमारे सामने रखते हैं कि जो देश 20 देश ऐसे लिए हैं उन्होंने जिनकी पॉपुलेशन 5 मिलियन से ज़्यादा है और जिनका जीडीपी बहुत ज़्यादा है, ऐसे 20 देश जिनका जीडीपी ज़्यादा है, जो रिचेस्ट देश है, उनकी जो लैंग्वेज है मातृभाषा और उनकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है और हायर एजुकेशन की लैंग्वेज है वो सेम है। तो वो दुनिया के जो रिचेस्ट देश है वही है टॉप ट्वेंटी में जिन्होंने अपनी मातृभाषा को ही अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज रखी और अपनी हायर एजुकेशन की लैंग्वेज रखी। आप ये सारी लिस्ट देख सकते हैं। और ऐसे भी पुअरेस्ट कंट्रीज़ की लिस्ट दी है जिनकी मातृभाषा कुछ और है और official language and higher education language कुछ और ही है। और उनकी जो जीडीपी आप देखोगे, जिन्होंने अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज जो फॉरेन लैंग्वेज थी उसे अपनाया, लेकिन उनका जीडीपी बहुत कम है। अब ऐसा नहीं है कि इन देशों की गरीबी की वजह सिर्फ यही है कि इन्होंने फॉरेन लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया, लेकिन यह भी सच है कि ऐसा करके उनकी कोई ग्रोथ भी नहीं हुई है। नेक्स्ट और एक रीज़न है दोस्तों, बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि अगर हम इंग्लिश में सीखेंगे और हमारी प्राइमरी लैंग्वेज अगर हम इंग्लिश रखेंगे तो ग्लोबली बिजनेस हम बहुत अच्छे से कर पाएंगे। ग्लोबली बिजनेस सक्सेस के लिए अंग्रेजी में सिखाना अपने बच्चों को बहुत ज़रूरी है। अंग्रेजी ऑफिशियल लैंग्वेज होनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये दुनिया की लैंग्वेज है और हमें बिजनेस में आगे बढ़ना है तो इंग्लिश मीडियम तो मस्ट है। तो इस किताब में ऑथर ने एशिया की सबसे बड़ी कंपनी जो मल्टीनेशनल है उनका डाटा दिया है और आप देखोगे उन्हीं देश की मल्टीनेशनल कंपनी ज़्यादा है जिन देशों ने अपनी मातृभाषा को ही अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज रखी है और हायर एजुकेशन की लैंग्वेज रखी है। जैसे चीन में चाइनीज़ बोली जाती है और उसी लैंग्वेज में पढ़ाई की जाती है, कोरिया में कोरियन लैंग्वेज है और उसी लैंग्वेज में बच्चे अपनी डिग्री हासिल करते हैं। जापान है, ताइवान है, इनकी जो कंपनियां है दोस्तों होंडा, टोयोटा, सोनी, सैमसंग, ये ग्लोबली बहुत ही अच्छा बिजनेस कर रही है। इंग्लिश की वजह से उनकी ग्रोथ नहीं रुकी है। यहाँ तक कि हम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की बात करते हैं तो उसमें इसराइल देश हमसे आगे है, जिनकी मातृभाषा और ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो हिब्रू में ही है और बच्चों को हायर एजुकेशन वो हिब्रू लैंग्वेज में ही करवाते हैं। उनकी पॉपुलेशन हमारी दिल्ली शहर से भी आधी है, फिर भी 2001 में उन्होंने 2.5 बिलियन डॉलर का सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट किया था और हमने उसी साल 6.5 बिलियन डॉलर का सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट किया था। अगर पॉपुलेशन की बात करें तो हमने 6.5 नहीं 60 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का सॉफ्टवेयर हमें एक्सपोर्ट करना चाहिए था, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे भी English ने हमारी कोई मदद नहीं की है। दोस्तों ये किताब जो है English medium myth, ये आप ज़रूर पढ़ना, उस, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और बहुत सारा डाटा आपको इसमें से मिल जाएगा। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप सिर्फ और सिर्फ मातृभाषा ही माध्यम चुनिएगा, लेकिन मैं आपको एक चॉइस दे रहा हूँ। पूरा फैसला मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आपको कौन से माध्यम में आपके बच्चों को पढ़ाना चाहिए, क्योंकि आखिर भविष्य आपके बच्चे का है। जो फैक्ट थे, जो मुझे पता चले, जिनका मैंने अभ्यास किया काफ़ी दिनों से, क्योंकि मेरी खुद की बच्ची को भी लेकर मैं बहुत परेशान था कि इसे कौन से माध्यम में सिखाऊं। मैं खुद memory and mind power trainer हूं दोस्तों, और India के अलग-अलग शहर में मैं प्रोग्राम लेता हूं और वहां के पेरेंट्स से मैं मिलता हूं, वहां के बच्चों से मेरा मिलना बहुत ज़्यादा होता है। English medium के बच्चों से, उनके पेरेंट्स से मैं मिलता हूँ और ये सारी बातें मैंने पढ़ी, मैंने अभ्यास किया और तब मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि मेरी बच्ची के लिए जो मराठी माध्यम, जो हमारी mother tongue है महाराष्ट्र की, उसी में उसे पढ़ाना चाहिए। ये मेरा फैसला था। आपको क्या फैसला करना है दोस्तों, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं, लेकिन इन सारी बातों पर आप एक बार जरूर गौर कीजिएगा। आपके बच्चों के खूबसूरत भविष्य के लिए मैं ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक बहुत पावरफुल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, शुक्रिया।